हेलो गाइस, आज हम आपको बताने जा रहे हैं मटौना बनाने की रेसिपी अपनी मम्मी के साथ।
ये है मटर का मटौना। पहले हाफ़ के जी मटर को लिया, फिर उसको सिल में पिसवाया। और आप चाहें तो गैस भी यूज़ करती हैं, हम खाना चूल्हा में पसंद करते खाना। और ये कढ़ाई चढ़ाई हुई है, इसमें दो टीस्पून ऑयल डाला और छः सात लौंग लिया, उसको टुकड़े कर लिए, इसको डाल दिया और थोड़ा सा हींग डाल दी। और फिर यो मटर को पिसवाया हुआ है, सिल से इसको अच्छा सा पीस के फिर इसको ऑयल में डाल दिया, हींग लौंग का बघार लगाया इसमें, इसको डाल दिया। फिर इसको अच्छी तरीके से सेका सेकेंगे। फिर ये पिसा हुआ मटर अच्छी तरह से सिक जाए। एक आलू लिया हुआ है, उसको धो के काट के रखा हुआ है। और इसको सिल में थोड़ा सा नमक और वो हरा हरी धनिया के फल आते ना वो, और थोड़ा सा सादा नमक, मिर्ची अपने आवश्यकता अनुसार, तो ये पीस के रखा हुआ है। ये सिक जाए अच्छी तरीके से। कोई भी बोल सकता हो।
इसे पाँच मिनट तक अच्छी आँच में सेकें।
अब ये मत ये कटा हुआ आलू रखा है और फिर ये अब सिक चुका है, तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, फिर इसको अच्छे से मैश करेंगे। फिर ये अच्छे से मैश हो जाए तो उसमें आलू के पीस डाल दें, एक आलू। ये हाफ़ के जी मटर के साथ एक के जी पानी लिया हुआ है, तो आप अपने फिर इसको थोड़ा सा जो नमक पीसा गया थोड़ा सा कम मात्रा में उसको डाल दें, फिर उतारते समय थोड़ा सा और डाल देंगे, आवश्यकता अनुसार बाद में डाल देंगे। बस अब इसको अच्छा पंद्रह बीस मिनट तक उबलने दीजिए।
ये हमारा मटौना चूल्हे में बन रहा है। ये देखिए, बिल्कुल मद्दी आँच में पक रहा है।
ये तैयार है हमारे मटर का मटौना, जो 15-20 मिनट अच्छे बॉईल होने के बाद बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है। इसका कलर आप देखिए कितना ग्रीन कलर है। ये लेस ऑयल है और बहुत ही हेल्दियर है। सो फ्रेंड्स, आप इसे प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे ट्राई करने के बाद हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay friends, bye.